जिलास पताल जब कोई मरीज भटकता है बलड के लिए जब किसी मा की कोई बेटी बेट पर जीवन और मौश से लड़ रही हो और उसको बलड न मिलता हो तो आप समझ सकते एक मा का दर्द उस मा का दर्द जो उसका बेटा साथ सल पहले बलड के अभाव में दम तोड़ दिया अब उसकी दुसरी बेटी जिलास पताल के वाड नमबर एमर्जनसी वाड में 17 नमबर बेट पर पड़ी है बड़ा दर्द है रो रही है कि कोई हमें बलड दे दे एक बेक्ति जब दुसरे काम से जिलास पताल के एमर्जनसी में पहुचा तो ये मा रो रही थी और दर्द देखा गया और उसने तुरंद ब्लेट ब्ली ब्लड मिलेगा लेकिन ब्लाइड देता हूं इस तर्द भरी इस मा का दर्द को सुना और ब्लड दिया जबकि बारा बैसे लड़की भरती है और पांच बजने जा रहा है इतने घंटे तक यह दर्दर भटकती रही क्या नाम है नूतन क्या हो गया बेटी को बेटी को बेटी को बुखार पहला भी दर बढ़ती हमको चिंता मैं जवान लड़का मर गया मरा था मर के साल साल हो रहा बेटी का नाम क्या है नंदिने राच नंदिनी कितना उमर है 20-80 बेटी भरती है ब्लड मिल गया ना आज मिल गया और भी ब्लड चाहिए अभी लगा ने क्या बोला एक कुन लगा ने पीद नाट्टर ने ने बोला खुन नहीं है लेकिन बिर बहादूर ने खुन दिया है यह मामला अकसर जिलास्पताल में देखने को मिलता है ब्लड बैंग में ब्लड जो भी आयोजन होते हैं बड़े-बड़े संस्ताओं के आयोजन होते हैं रक्त दान सिवीर होता है जिसमें जिला अधिकारी जो ब्लड हमें देगा यानि ब्लड के बदले ब्लड या फिर अगर अगर एमर्जनसी में ऐसी कोई दिक्कत होती है तो उसमें अधिकारियों से लिखवाना पड़ता है खासतोर में सीमेस से या फिर कोई चार्ज पर हो डाक्टर लेकिन सबसे बड़ी समस्या है जब कोई म मरीजों के साथ जो गंबिर समस्याई बनी है चलिए माना कि इस महिला को ब्लड की आउ सकता है गरीब है खाने के लिए पैसे नहीं है मजदूर है कलकतास से आके यहां पड़ी है चुकि रहने वाली ही की है यह ब्लड के लिए जब सीमेस साब के गए तो सीमेस साब का अधर कि आना पड़ा दोस्तों मेरा तो सरकार से प्रसासन से ही निवेदन है कि इस तरह कि अगर कोई पेसेंट कोई महिला गरीब हो अती गरीब हो परशान हो उसकी परसानी हमें आपको शामिल होना पड़ेगा ताकि जीवन कैसे बचेगा हम वादे बहुत कर रहे हैं लेकिन धर कर से मैं काम ना करता हूं इनकी बेटी सही सलामत जिलास्वताल से निकल के घर को जाए नमस्कार